जैसा कि हम जानते हैं WordPress एक कंटेंट मैनेजमेंट सिस्टम है। तो आइए जानते हैं WordPress में कौन कौन से कंटेंट के टाइप्स होते हैं। WordPress की जब हम कोई भी वेबसाइट बनाते हैं तो उसमें या तो हम पेजेस बना रहे होते हैं या हम पोस्ट बना रहे होते हैं। और उन पेजेस और पोस्ट में हम डिफरेंट किस्म का मीडिया यूज़ करते हैं। उस मीडिया में हमारी इमेजेस आ जाते हैं, हमारे पास वीडियोस हो सकती हैं, हमारे पास ऑडियो फाइल्स हो सकती हैं, हमारे पास पीडीएफ्स हो सकते हैं और हमारे पास स्लाइड स्लाइड्स हो सकती हैं। तो जब भी हम कोई भी वेबसाइट बनाएंगे, depending on the type of website कि हम किस किस्म की वेबसाइट बना रहे हैं, उसके मुताबिक हम या तो ज़्यादा पेजेस का इस्तेमाल कर रहे होंगे या हम ज़्यादा पोस्ट का इस्तेमाल कर रहे होंगे। अगर हमने कोई किसी कंपनी की वेबसाइट बनानी है, फॉर एग्जांपल किसी रेस्टोरेंट की हमने वेबसाइट बनानी है, तो उस रेस्टोरेंट के डिफरेंट पेजेस होंगे वेबसाइट के। उसमें मेन्यू का पेज होगा, उसमें कॉन्टैक्ट का पेज होगा, उसमें प्रोडक्ट्स का पेज होगा। लेकिन अगर हम कोई रेसिपीज़ का ब्लॉग बना रहे हैं तो उसमें हमारे पास पोस्ट आएंगी, जो कि नई रेसिपीज़ टाइम के साथ साथ नई रेसिपीज़ ऐड होती रहेंगी। अब अगर फॉर एग्ज़ाम्पल हमने एक रेसिपीज़ की वेबसाइट बनाई है और हमारे पास कोई एक हज़ार की तादाद में रेसिपीज़ जो है वो हमने ऐड कर ली हैं वेबसाइट पे। अब उन रेसिपीज़ को ग्रुप करने के लिए हम कैटेगरीज़ और टैग का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़ हैं, हमारे पास लंच की रेसिपीज़ हैं, हमारे पास डिनर की रेसिपीज़ हैं, हमारे पास पाकिस्तानी फ़ूड की रेसिपीज़ हैं। तो हम डिफरेंट कैटेगरीज़ बना लेंगे ताकि उन बहुत सारी रेसिपीज़ को आपस में ग्रुप कर सकें। अगर कोई यूज़र सिर्फ ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़ देखना चाहता है तो वो रेसिपीज़ के कैटेगरीज़ पे जाके सिर्फ ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़ देख सके। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास कैटेगरीज़ के अलावा भी हमने अपनी पोस्ट को, अपनी रेसिपीज़ को हमने ग्रुप करना है, तो उसके लिए हम टैग्स का इस्तेमाल करेंगे। फॉर एग्ज़ाम्पल ब्रेकफास्ट में हम कह रहे हैं कि जी ऐसा ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़ हमें चाहिए जिसमें चॉकलेट का इस्तेमाल होता हो या चॉकलेट बेस्ड ब्रेकफास्ट की रेसिपीज़, तो उसके लिए हम डिफरेंट टैग्स यूज़ करेंगे। रेसिपी की कैटेगरी ब्रेकफास्ट ही होगी, लेकिन फर्दर हम उनको ग्रुप कर लेंगे उनके टैग्स की बेस पे। सो WordPress में हम पेजेस बनाते हैं, पोस्ट बनाते हैं और उसके साथ साथ हम टैग्स एंड कैटेगरीज बनाते हैं और पेजेस एंड पोस्ट में यूज़ होने वाला मीडिया बनाते हैं। मीडिया में आपकी इमेजेस हैं, आपकी वीडियोस हैं, आपकी ऑडियो फाइल्स हैं। तो ये हमने जाना कि WordPress में कौन-कौन से कंटेंट के टाइप्स होते हैं। आगे जाके हम इन्हीं सब टाइप्स का इस्तेमाल भी करेंगे कि कौन सा टाइप कैसे यूज़ होता है और कहाँ पे यूज़ होता है।